नौवां महीना शुरू हो गया है और नौवें महीने में सैंतीस से चालीस हफ्तों के बीच आपकी डिलीवरी हो जानी चाहिए। लेकिन अब क्या करें जब आपको लेबर पेन ही नहीं आ रहे हैं, आपको कोई भी ऐसे लक्षण महसूस ही नहीं होते हैं, बिल्कुल नॉर्मल डेज जैसा लग रहा है और आपको लग ही नहीं रहा है कि normal delivery मेरी हो पाएगी, समय से कोई भी लक्षण शुरू ही नहीं हो रहे हैं normal delivery वाले, तो अब क्या करें। सबसे भारी चिंता यही होती है, बहुत ज़्यादा महिलाएं परेशान रहती हैं कि मेरे normal delivery के लिए मेरा लेबर पेन कब आएगा, मुझे कब हॉस्पिटल जाना है, मेरे साथ कुछ हो क्यों नहीं रहा है, सैंतीस हफ्ते शुरू हो गए हैं, नौवां महीना ख़त्म होने वाला है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके आते हैं इंस्टाग्राम पे। सो फ्रेंड्स, आपको मैं सबसे ज़रूरी चीज़ बताती हूँ, दो तीन काम है जो समझ लीजिए, सीख लीजिए और करना ज़रूरी है। सबसे पहला ज़रूरी काम ये है फ्रेंड्स कि जब नौवां महीना लग जाता है तो normal delivery हो या फिर केवल डिलीवरी हो, उसकी चिंता प्रेग्नेंट महिला को बहुत रहती है, क्योंकि डिलीवर तो उसको ही करना है, तो टेंशन आपका बढ़ता ही है। आप इस बारे में सोचती हैं, काफ़ी नॉर्मल चीज़ है, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी चीज़ें आप सोचती हैं वो किसी न किसी के साथ शेयर करते रहिए। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको कभी भी टेंशन नहीं होगा। आप अकेले में ही सोचती रहेंगी, बहुत ज़्यादा घबराती रहेंगी, तो आपकी घबराहट की वजह से आपकी जो जो माइंड की जो एक रिलैक्सेशन होती है वो ख़त्म हो जाएगी, स्ट्रेस बढ़ जाएगा। जैसे ही स्ट्रेस बढ़ेगा आपकी बीपी भी हाई होने लगेगी और फिर normal delivery होगी नहीं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि रिलैक्स रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आप डिलीवरी के बारे में अब तक सोचती आ रही थी, अब आपको सोचना नहीं चाहिए, क्योंकि डिलीवरी तो होगी ही, आपको डिलीवर तो बेबी करना ही है, चाहे ऑपरेशन हो या फिर नॉर्मल हो। लेकिन normal delivery के लिए आपका मेंटल रिलैक्सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ताकि आपके जो हार्मोन्स होते हैं वो बढ़ जाएं और आपकी जो normal delivery के लिए सर्विक्स का मुंह खोलने की जो कंडीशन आती है वो सारी ही चीज़ें हार्मोन्स पे ही डिपेंड भी करती है। तो आपका माइंड रिलैक्स रहेगा, वो हार्मोन ज़्यादा बॉडी सिक्रेट करेगा, उसके बाद आपको लेबर पेन ऑटोमेटिकली स्टार्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब दूसरी बात सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि डॉक्टर के गाइडेंस के अकॉर्डिंग चलना है। जिस डॉक्टर को नाइन मंथ के लिए आप दिखा रहे थे वो आपकी मेडिकल हिस्ट्री बहुत अच्छे से समझते हैं, प्लस वो बच्चे की मूवमेंट, बच्चे की पोजीशन वगैरह भी समझ जाते हैं। normal delivery में कितना टाइम लगेगा वो भी वो जानते हैं। तो अगर आपको कोई भी दुविधा, परेशानी, मन में कोई ख्याल आता है तो किसी को बताने से अच्छा है, किसी की राय मशवरा लेने से अच्छा है कि सीधे डॉक्टर से बात करिए। डॉक्टर आपको बता देगा कि एक हफ्ते में डिलीवरी होगी, दस दिन में डिलीवरी होगी, बच्चेदानी का मुंह कितना खुल रहा है, कब तक खुलेगा, वो चेकअप भी करते रहते हैं। तो परेशान और टेंशन होने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर से मिलना इंपॉर्टेंट है। आपके डॉक्टर को सारी बात बताइए, वो बहुत ही अच्छे से आपकी पूरी ही चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। normal delivery होने वाली होगी और कंफर्म कर देंगे कि normal delivery के लिए वेट करो, हो जाएगी।
अब आप तीसरी बात ध्यान में रखिए कि आप कुछ चीज़ें और कर सकती हैं, जैसे कि निप्पल स्टिमुलेशन का काम कर सकती हैं, निपल्स में मसाज कर सकती हैं। इससे क्या होता है, हार्मोन सिक्रीट होते हैं ब्रेन से, जिसकी वजह से आपका यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर सकता है और आपकी normal delivery के लिए लेबर पेन शुरू हो जाता है। तो ये जो है साइंटिफिक एक तरीका हो सकता है कि अगर आपके normal delivery की ओर आपका जो लेबर पेन है वो अब तक नहीं आया है तो उसको शुरू करने के लिए निपल का मालिश करना शुरू करिए। और ये प्रेगनेंसी के सैंतीस हफ्तों के बाद करना है, उससे पहले नहीं करना है। निपल में हल्के हाथों से आप नारियल तेल लगा करके या सरसों तेल लगा करके आराम से मसाज करिए, घुमा घुमा कर पाँच मिनट पंद्रह मिनट जितना हो सके करिए, सुबह शाम भी कर सकती है, इससे बहुत फ़ायदा मिलता है। दूसरी बात का ध्यान रखिए कि इस दौरान जो है पानी अच्छे से पिए, जितना हो सके गुनगुना पानी पीने की कोशिश करिए। आप गर्म खाना खाने की कोशिश करिए, जितने ज़्यादा गर्म तासीर की चीज़ें लेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होता है normal delivery में। जैसे कि ड्राई फ्रूट्स भी खा सकती हैं, खजूर का सेवन कर सकती हैं, आप हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकती हैं। बहुत लोग दूध के अंदर गाय का देसी घी भी एक चम्मच मिक्स करके पीना शुरू करते, तो ये सारी चीज़ें आपको करते रहना है। इसके अलावा भी कुछ काम ज़रूर करना है, जैसे कि गुनगुने पानी से नहाने से भी फ़ायदा मिलता है। डॉक्टर्स बताते हैं कि आपकी जो शरीर है वो normal delivery के लिए अगर प्रिपेयर नहीं हुई है तो हो जाती है। नौवें महीने में सैंतीस हफ्तों के बाद आप चाहें तो गुनगुने पानी से आप शाम को नहाइए, सुबह नहाइए, जब भी यूज़ करिए गुनगुना पानी ही आप यूज़ करेंगे तो बेटर होगा। इसके अलावा आप चाहें तो रिलेशन मेकिंग भी कर सकते हैं हस्बैंड के साथ, लेकिन डॉक्टर से पूछने के बाद कई स्पेशल कंडीशंस ऐसे होते हैं जिसमें रिलेशन बनाने को मना करते हैं नाइन मंथ तक, तो आप इंश्योर कर लीजिए, डॉक्टर से पूछ लीजिए। आप चाहें तो रिलेशनशिप इस समय बना सकते हैं, इससे भी बच्चेदानी का मुंह खुलने के बहुत चांसेस होते हैं और भी कई सारे फ़ायदे भी होते हैं। और इससे आपकी आपसी में अंडरस्टैंडिंग और एक मजबूती जो महिला को चाहिए वो मिलती है। सो फ्रेंड्स, इसके अलावा भी कई सारे प्रेगनेंसी को हेल्दी रखने के लिए और नौवें महीने में डिलीवरी के लिए tips शेयर की हुई है मैंने मेरे चैनल पे, तो आप चाहिए जा करके उन वीडियोस को भी वॉच कर सकती हैं वीडियो के प्लेलिस्ट में। इसके अलावा अगर आपके पर्सनल कोई क्वेरी है तो आप मेंशन कर सकती हैं, इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकती हैं, पूजा घर संसार उसकी आईडी है, या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकती हैं। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल पर न्यू है तो मेक श्योर सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.